कान को साफ करने वाले एक रूइ के फाहे वाली दीली के रूप में जाना जाता है कान को साफ करने वाला ये यंत्र अब सौंधरे अरप प्रशाधन औरemi इलेक्ट्रॉनिक ीर्णिगन अन्य मेडिकल इंदस्ट्रीज में भी काम आने वाला एक करोड 80,6,250 करोड का चल रहा था इससे समझा जा सकता है कि स्कॉर्टन बर्ट्स का कितना बड़ा बाजार है और इसके भविश्य की कितनी अच्छी संभाबना है भारत में ये बिसनस महानगरों, बड़े नगरों में तेजी से चलता है चोटे गाउं और कस्पों में रहने वाले लोग आसपास के सामान से इसे देशी तरीके से बना कर काम चला लेते हैं इसलिए इस cotton birds का business महानगरों में किया जाना चाहिए। इस काम को कोई भी कर सकता है। इसके लिए किसी खास योग्यता अत्वा किसी खास training की ज़रूरत नहीं होती है। महिला और पुरिश दोनों ही ये business कर सकते हैं। दो तरह से शुरू कर सकते हैं business। पहला आप मार्केट में बनी तीलिया यानि birds ला सकते हैं। साथी कपास यानि रूई भी लाकर आप अपने हाथों से बना सकते हैं। उसको नजदीकी के medical store, general store और किराने की दुकान में बेच सकते हैं। दूसरा, automatic machine लगाकर बड़े पैमाने पर उतपादन करके business शुरू कर सकते हैं। इसमें manpower की भी ज़रूरत पड़ती हैं। चार तरह की होते हैं cotton birds, plastic cotton bird, rolled paper cotton bird, लकड़ी के cotton bird, बांस की लकड़ी के cotton bird। कौन्थ कौन से license लेने होंगे। फर्म का registration, GST number, trade license, नगर निगम या नगर पालिका का लेना होगा। पेटेंट कराने के लिए trademark and patent से registration कराना, एक्सपोर्ट के लिए IS number हासिल करना होगा। लागत पर करें अवश्य विचार। इस business में कितनी लागत आ सकती हैं ये business के size पर निर्भर करता है। यदि कोई अपने घर पर चोटा मूटा काम करता है, वो काम हजारों में ही शुरू हो सकता है, क्योंकि उसे ना तो जमीन पर पैसा खर्च करना होगा और ना ही मशीन लेनी होगी। Small scale 30-50,000, Medium scale 1,002,00, Large scale 10-15,00, मुनाफ़ा कितना होगा जानिये। घर से बिजनस शुरू किया तो आपको केवल 10,000 रुपए महीना मुनाफ़ा मिल सकता है। Medium scale के बिजनस में ये मुनाफ़ा 20,000 से लेकर 40,000 रुपए या 40% Large scale के बिजनस में 50-55% तक मुनाफ़ा कमाया चाह सकता है। कहाँ पर बेचने जाएं? Medical industry Medical से जुड़े अस्पताल, Medical College, Medical Store, क्लीनिक आदी से संपर करके अपना प्रोड़क्ट बेच सकते हैं। वहाँ पर आँक, कान, नाक और गले की बिमारियों में इस cotton bud का इस्तेमाल किया जा सकता है। इसके लावा, DNA, करोना में टेस्ट के लिए स्वैब कलेक्शन में इस cotton bud का इस्तेमाल किया जाता है। Cosmetic industry Medical के बाद सबसे बड़ा market Cosmetic industry है, जहां विशेश तोर पर महिलाएं, मीकप, लिक्टिक, स्किन टोन के लिए क्रीम लगाते वक्त इस cotton bud की जरूरत पड़ती है। नाखुन से जुड़े काम में भी ये cotton bud काम आता है, जैसे नाखुन के सेट करने और उनको रंगीन करने के लिए और नेलाट को फाइनल टचिंग के लिए इस cotton bud का इस्तेमाल होता है। Painting business Painting शेत्र में cotton bud का बहुत ही बड़ा रोल है, प्ले स्कूल, स्कूल, कॉलेज में जहां पेंटिंग का काम होता है, वहाँ पर cotton bud को बीचा जा सकता है। E-Commerce Companies Business to Commerce Company, Amazon, Stap Deals, Flipkart, Mintra, Dotcom आपके लिए सही मार्केट हो सकती है। Business to Business e-Commerce Companies की वेबसाइट से टाई अप करके अपना प्रोड़क्ट बेश सकते हैं। इसमें Aribaba, India Mark, Trade India, Export India आपके थोग खरीदार बनकर आपकी मदद कर सकते हैं। Online Store Online Store से भी संपर करके अपने माल को बेच सकते हैं बिजनस करने के लिए। आपको पैकिंग पर विशेज ध्यान देना होगा। आपकी पैकिंग खुबसूरत होगी तो कस्टमर आपके प्रोड़क्ट को खरीदने में हिजक नहीं दिखाएगा। आपने प्रोड़क्ट का एट्राक्शन बढ़ाने के लिए आप अपने प्रोड़क्ट की तीलियों को रंग भी रंगा कर दें। शॉप एक कमरा स्टोर रूम जहां पर कच्चा और तयार माल रखा जा सके तीसरा मैनेजमेंट रूम या माकेटिंग रूम कच्चे माल में आपको क्या क्या ज़रूरत होगी इसे स्पाइंडल बड्ड या तीलियां जिसके दोनों सीरों में रूई लपेटी जाती है उसे स्पाइंडल बड्ड या तीली कहते हैं ये तीली लकड़ी, रोल्ड पेपर, प्लास्टिक, बाम्बू के बनी होती है ये बहुत हलकी होता था इसकी लंबाई 5-7 सेंटीमीटर ह स्पाइंडल के दोनों सीरों में रूई रूई को अच्छी तरह से चिपकाने के लिए इस्तेमाल की जाने वाला क्यमिकल है स्पाइंड्र या कपास या हुसिगुणपावर मानयव श्रम यानि मैनुटियनृ इस कौधन बिजिनस में आपको manpower यानि काम करने वारे श्रमिकों की आविशक्ता होती है यदि आप automatic plant लगाते हैं तो आपको दो trained यानि प्रशिक्षित व्यक्तियों की आविशक्ता होती है और इसके साथ तीन अकुशल श्रमिकों की आविशक्ता होती है